Hi everyone, welcome to my channel Ruchi style and tips. कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे एंड फिट होंगे। तो ये है आम की खटाई जो कि दाल में डाली जाती है हमारे यहाँ, और इससे चटनी वगैरह भी बनती है। तो बहुत से लोगों ने बोला था कि प्लीज़ आप शेयर करिएगा, तो मैंने सोचा चलो आज थोड़ा सा शेयर ही कर देते हैं, आप लोगों को भी दिखाते हैं कैसा होता है। तो चलो स्टार्ट तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसे बनाई जाती है ये वाली खटाई। तो सबसे पहले आम को छील लिया जाता है, जैसा कि हम लोगों ने छील के रख लिया, आप देख रहे होंगे। फिर उसके बाद उसका खंड खंड किया जाता है। खंड मतलब कि पीसेस में कट कर दिए जाते हैं, दो पीस किए जाते हैं एक आम से, और जो उसके बीज का होता है उसको निकाल देते हैं, सुखा लेते हैं, फिर वो हमारे खटाई बनाने के लिए हो जाती है तैयार। तो यहाँ पे यहाँ पे मैं मेरी खटाई तैयार हो चुकी है और सूख चुकी है ये वाली। पह फिर क्या किया जाता है, जब सूख जाती है तो उसके जब हम ये खटाई बनाना स्टार्ट करते हैं तो हम उस टाइम पे बासी पानी जो होता है, मतलब शाम को साफ़ सुथरा भर के रख लेते हैं, उससे धुल देते हैं। फिर धुलने के बाद उसको थोड़ी देर के लिए फैला देते हैं, जिससे कि जो पानी हो वो सब ख़त्म हो जाए, सूख जाए। और उसके बाद फिर हम खटाई बनाना स्टार्ट करते हैं। तो खटाई बनाने के लिए यहाँ पे क्या किया गया है मैं आपको बता देती हूँ। हींग मिक्स कर दिया गया और उसमें पानी डाला गया है, तो वो अलग कटोरे में, जैसा कि अभी आपने देखा है। और अभी मैं आगे आपको और दिखाऊंगी कि उसको बहुत ही पानीदार हींग का जो वो होता है, पेस्ट होता है, उसको तैयार कर लिया जाता है। पेस्ट क्या एक्चुअली वो बहुत लिक्विड होता है। फिर उसमें उसको खटाई में डालते हैं और उसके साथ डालते हैं नमक, जिससे कि जो ये सूखी हुई खटाई है इसमें अच्छे से नमक मिक्स हो जाए। तो ये यहाँ पे मम्मी कर रही हैं और आगे का प्रोसेस मैं दिखा दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे क्या है, ये वाला डिब्बा है बड़ा सा, इसी में भर के रखा जाता है। पहले से इसमें डाल दिया गया है नमक, फिर इसमें अब भर देंगी और भरने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसमें और क्या क्या चीज़ें करनी होती हैं। तो वो मैं पूरा प्रोसेस आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ, जिससे कि जब भी आप खटाई बनाओ तो आपको कोई दिक्कत ना हो, आपकी खटाई ख़राब ना हो। ये खटाई हमारे यहाँ सालों साल चलती है, मतलब दो तीन साल, और मेरे यहाँ तीन साल चलती है। तीन साल के बाद फिर बचती ही नहीं है, तो चलने का कोई सवाल ही नहीं उठता है, वरना चले तो वैसे भी, क्योंकि बहुत अच्छी रहती, कहीं से ख़राब नहीं होती है। तो ये ये मम्मी ले लेंगी खटाई और उसके बाद फिर इसको कैसे बनाना है ये पूरा प्रोसेस आप देख सकते हो।
तो सबसे पहले इसमें जो हींग वाला पानी था जो कि मैंने आपको बताया है, वो वाला पानी इसमें मिक्स कर देना है अच्छे से। और बहुत अच्छी लगती है इसकी स्मेल, बहुत अच्छा महकता है हींग वाला, मुझे बहुत पसंद है क्योंकि मुझे हींग भी बहुत पसंद है, तो इसलिए हो सकता है। और इसमें पूरा अच्छे से डाल दिया जाता है खटाई के चारों तरफ, जिससे कि जब हम नमक डालें तो वो अच्छे से मतलब मिक्स हो जाए। और यहाँ पे मम्मी ने ऐसे मिक्स कर दिया है और ये हो गई है हमारी खटाई। बस इसमें नमक डालेंगे, उसके बाद हमारी खटाई हो जाएगी कंप्लीट। तो वीडियो यहीं तक था। होप गाइस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। तो अगर हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना फ्रेंड्स एंड फैमिली में। मैं फिर से मिलूंगी एक बहुत अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।